हेलो एबडिवन आप सभी का फिट से एक नए वीडियो में स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग फेस्बुक पेज को डिलिट करना सीखेंगें बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है दोस्तो आपको वीडियो को पूरी कम्प्लीट वाच करना है जिससे कि आपको कम्प्लीट नॉलेज मिल जाएगी तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस कर लिए तो चलिए बिना टाइम वेश्ट कर वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सब सहुद्से पहले आपको अपना Facebook अकाउंट को ओपें करना है तो दोस्तो लोगिन करने के बाएद आपको इस तरGe का इंटरफेस आएगा तो दोस्तो यहां सबसे उपर right side में तीन line आपको नजर आएगा तो यहां आपको click करना है जही सही click करेंगे दोस्तो यहां आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं तो दोस्तो जो first में है pages यहां एक option मिलता है pages का तो यहां आप click करेंगे तो किलिक करने के बाद दूस्तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा दूस्तो यहां आपका जो भी पेज रहेगा यहां पे आपको सो करेगा तो मेरा एक पेज है Ruby Tech ज्यान के नाम से तो चलिए मैं इनको उपेंड करता हूँ तो उपेंड करने के बाद दूस्तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा तो दूस्तो एक लाइन दिखराई दे रहा है ओरिजेंटल में तो यह जैसे की notification, resources and tools तो उसी के just bugle में right side में more का option मिलेगा तो यहां आपको more पे किलिक करना है जैसे ही किलिक करेंगे दोस्तो आपको इस तरह का interface आएगा तो दोस्तो एक option मिलता है page control तो दोस्तो उसके नीचे में एक option मिलता है edit page, edit page info, page quality, setting तो आपको edit page पे किलिक करना है तो दोस्तो किलिक करने के बाद आपको इस तरह का interface आएगा तो दोस्तो आपको थोड़ा नीचे की तरब स्क्रोल करना है उसके बाद यहां लास्ट में एक option मिलता है setting का तो यहां आप setting पर किलिक करेंगे तो किलिक करने के बाद यहां दोस्तो आपको general page information उसके बाद messaging notification इस तरहे का interface आएगा तो दोस्तो आपको first वाला जो general option दिखाई दरा है तो इनको आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद दोस्तो आपको बहुत सारे option यहां मिल जाते हैं जैसे की pin page messenger उसके बाद allow post remove page तो यहां permanently delete एक option मिलता है उनके नीचे permanently delete ruby take yarn तो यहां आप किलिक करेंगे तो दोस्तो किलिक करने के बाद यहां आपसे पूछा जाता है deleting a page is permanent तो अगर आप delete करना चाहते हैं तो यहां आप delete पे click करेंगे उसके बाद एक बाद आपको option मिलेगा confirm का तो आप confirm कर सकते हैं तो दोस्तो इसी तरह से आप अपने facebook page को आसानी से delete कर सकते हैं दोस्तो अग कर दोस्तो है कर सकते हैं दो सकते हैं तोस्तो आपको आप करने के बाद आ कार करें पेक।